Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, 2023 की शुरुआत से ही baby doge coin ने अपने कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हेल्प से अपने crypto प्रोजेक्ट के अंदर काफी बड़ा पोटेंशियल बना लिया है। 2022 में सितंबर और अक्टूबर महीने से जब baby doge coin अपने स्वैप ऑप्शन को एक बेस्ट यूटिलिटी बनाकर crypto मार्केट में इंट्रोड्यूस कर चुका था, उसके बाद baby doge coin ने सबसे पहले अपने baby doge का जो पेयर ऑप्शन है स्वैप में उसको स्ट्रॉन्ग बनाया। स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए बाइनेंस, BUSD और आप बोल सकते हैं USDT और BNB का सहारा लिया। और फाइनली आप लोगों ने जनवरी 2023 में, मतलब पिछले 15 दिन के अंदर ही baby doge के स्वैप ऑप्शन से काफी सारा बायबैक और स्वैपिंग फीचर का बेनिफिट, बर्निंग का बेनिफिट जो है वो भी सुन चुके हो, जिसकी वजह से baby doge coin के प्राइस के अंदर आप लोगों को एक बुलिश रिकवरी होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये रिकवरी एक बार फिर से baby doge coin को 60 के स्केलेबल जोन में ले, लेकर वापसी करता हुआ दिखाई भी दे रहा है। 92 की सीरीज पर पहुंच चुका है। लास्ट 24 our के अंदर baby doge coin में जो बुलिश रिकवरी देखी जा रही है वो मोर देन 7% की है। इसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट जो मार्केट में आया है, baby doge coin के बुलिश सेंटीमेंट कैसे निकल कर आते हैं और आने वाले टाइम में baby doge प्रोजेक्ट एक कैसे स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट की तरफ बढ़ रहा है, अब हम लोगों ने उस पॉइंट पर बात करनी है। आप लोगों ने मेरी काफी सारी वीडियो में, या हो सकता है आप लोग जिन यूट्यूबर्स की और वीडियो सुनते हो उनकी वीडियो में कई बार सुना हो कि baby doge coin के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी लिक्विडिटी की। इस लिक्विडिटी को baby doge coin अब बहुत फास्टली जो है वो रिजॉल्व कर रहा है नई से नई पार्टनरशिप की हेल्प से। दूसरा, baby doge coin अपने स्वैप के अंदर बायबैक का फीचर इंट्रोड्यूस कर चुका है। और तीसरा जो सबसे बड़ा इंपैक्ट जो 12 जनवरी से baby doge coin ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर डिस्कस कर लिया है, आइए उसके बारे में डिटेल में जानते हैं और आने वाले टाइम में baby doge coin की वैल्यूएशन पर क्या इंपैक्ट आ सकता है उसके बारे में भी जानने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये है वो update. Baby doge coin recently अब बर्न पोर्टल पर काम कर रहा है और बहुत जल्दी baby doge coin का ये बर्निंग पोर्टल जो है उसके लाइव के अपडेट भी आपके सामने आने वाले हैं। 12 जनवरी को baby doge coin ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर इस पर्टिकुलर अनाउंसमेंट को ट्वीट किया। इस अनाउंसमेंट के बाद baby doge coin में डेफिनेटली एक बुलिश सेंटीमेंट तो बनता था, लेकिन baby doge coin ने कहीं ना कहीं पर बहुत ऐसी चीजें मेंशन की जिसकी वजह से हमें लगा कि सच में आने वाले कुछ ही टाइम में baby doge coin अपने इस बर्न पोर्टल को लाइव भी कर देगा। 420 क्वाड्रिलियन टोकन सप्लाई का वो टोकन जिसको इस टाइम पर सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है बर्निंग की, ऑलरेडी पोटेंशियल साबित कर चुका है crypto मार्केट में, बट बर्निंग अपडेट हमें सबसे ज्यादा चाहिए। तो baby doge coin भी शिबा इनू की तरह अपना ऑफिशियल बर्निंग पोर्टल लॉन्च करने जा रहा है। देखिए, शिबा ने जब ऑफिशियल बर्निंग पोर्टल लॉन्च किया तो उसने ट्विटर पर एक ट्विटर हैंडल बनाया shib बर्न। हो सकता है baby doge coin भी ऐसा ही एक स्टेप ले, बट दूसरा पॉइंट यह है कि अगर baby doge coin के बर्निंग पोर्टल के अंदर रीमिंट की फैसिलिटी ना हो, मतलब री दोबारा से टोकन ऐड ना हो, तो ये प्रोजेक्ट आने वाले टाइम में काफी बड़ा प्रोजेक्ट बनने के पूरे चांस बन चुके हैं। baby doge coin इस टाइम पर जो सबसे बड़ा काम कर रहा है वो अपने लिक्विडिटी को इंक्रीज करने के लिए कर रहा है। यहां पर देखिए ये पॉइंट बिल्कुल मेंशन है, baby doge स्वैप ऑप्शन जो है, जो एक यूटिलिटी बनाया गया है baby doge coin के लिए, उसका बनाने का रीजन ही ये है कि baby doge coin को लिस्टिंग ना मिलने का सबसे बड़ा रीजन लिक्विडिटी है। baby doge coin ऑलरेडी ये जानता है कि 420 क्वाड्रिलियन की सप्लाई है, जिसमें लिक्विडिटी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। उस लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए baby doge coin ने स्वैप ऑप्शन को ही लॉन्च किया था और आज उस स्वैप ऑप्शन में 3 से 4 महीने हो चुके हैं और काफी सारे प्रोजेक्ट baby doge coin के जो स्वैप ऑप्शन है उसमें लिस्ट भी होते दिखाई दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पर जो baby doge coin से एक जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, मतलब ये वही प्रॉब्लम है जब आप कोई भी टोकन या कॉइन बाय करते हो किसी भी एक्सचेंज से, तो बाय पे आप जब क्लिक करते हो तो आपके पास एक मैसेज आता है कि ये एक हाईली वॉलेटिलिटी टोकन है बिकॉज इसकी लिक्विडिटी कम है। तो baby doge coin उसी ऑप्शन पर काम कर रहा है कि अगर आप लोग baby doge coin को बाय करने जा रहे हो तो बाय पर जब आप क्लिक करो तो लिक्विडिटी baby doge coin की इतनी स्ट्रांग हो जाए कि आपको वो मैसेज ना दिखाई दे, और वो मैसेज ना आना एक प्रोजेक्ट का प्रूफ ऑफ पोटेंशियल जो है वो मार्केट में रखता है। तो उसी प्रूफ ऑफ पोटेंशियल के लिए baby doge coin ने स्वैप ऑप्शन से अपनी लिक्विडिटी को डे बाय डे इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया है। सबसे पहला पॉजिटिव अपडेट। दूसरा, baby doge coin का जो स्वैप फीचर है वो बिल्ड कर रहा है कुछ नए फीचर जिससे ग्रोइंग डेक्स की जो सर्विसेज है उसको और ज्यादा बिल्डअप किया जा सके। मतलब डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज में baby doge स्वैप ऑप्शन जो है वो कुछ नए फीचर्स को अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहा है जिससे आने वाले टाइम में इसके टोकन का एक वर्थ बन सके, एक पोटेंशियल भी मार्केट में बन सके। तीसरा पॉइंट, 420 क्वाड्रिलियन टोकन सप्लाई का प्रोजेक्ट है वो baby doge coin को पता है, लेकिन अब वो उसके बहुत सारे तरीके ढूंढ रहा है जिसकी वजह से क्या हो, सप्लाई कट हो और इंपैक्ट आए प्राइस पर लॉन्ग टर्म और boost the overall value of the ecosystem. जो baby doge coin का पूरा इकोसिस्टम है उसके प्रॉपर लॉन्ग टर्म प्राइस पर भी इंपैक्ट पड़े और ओवरऑल उसकी वैल्यू पर भी इंपैक्ट पड़े। देखिए खाली प्राइस बढ़ने से भी कुछ नहीं होगा, उस पर्टिकुलर कोड टोकन का प्राइस भी बेस्ट होना चाहिए और आने वाले टाइम में उसका यूसेज भी हो। इसलिए crypto एक यूटिलिटी मानी जाती है। उन प्रोजेक्ट्स को बेस्ट यूटिलिटी हम लोग मान सकते हैं जिन प्रोजेक्ट के अंदर फ्यूचर में आने वाले टाइम में कुछ यूज भी हो, उनकी कुछ यूटिलिटी बने। तो baby doge coin अब उस पर्टिकुलर रोड मैप के ऊपर भी काम करना शुरू कर चुका है। और यहां पर जो ये लिक्विडिटी इंक्रीज हुई है, देखिए यहां पर भी क्लियर मेंशन है, the project is now a fully decentralised exchange with swap. मतलब baby doge coin का आज अगर हम बात करें तो एक कंप्लीट डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज हो चुकी है स्वैप ऑप्शन की वजह से, लिक्विडिटी पूल एड ऑन हो चुके हैं, वाइल्ड फार्मिंग आ चुका है और भी नए फीचर्स जो है वो baby doge coin के स्वैप ऑप्शन में एड ऑन होने वाले हैं। Baby Doge consider its primary utility as a beginning as a building a fun meme community to spread awareness of animal adoption. मतलब ये कहीं ना कहीं पर baby doge coin के लिए जो एनिमल अडॉप्शन के लिए, जिसमें baby doge coin नए लिक्विडिटी पूल, नई वाइल्ड फार्मिंग पूल और कुछ और नए फीचर एड ऑन करेगा, जिससे फ्यूचर में baby doge coin का स्वैप ऑप्शन स्ट्रॉन्ग बनने का सीधा सा रीजन है कि लिक्विडिटी बढ़ेगी, लिक्विडिटी बढ़ेगी, लिस्टिंग मिलेगी। अब लिस्टिंग में एक हर्डल हो सकता है, मीम cryptocurrency कल्चर का टोकन सप्लाई ज्यादा है, उसके लिए baby dogecoin ने अपना पोर्टल जो है, बर्निंग पोर्टल जो है, उसकी भी अनाउंसमेंट कर दी है। तो अब जितनी जल्दी baby dogecoin का ये बर्न पोर्टल हमें मार्केट में लाइव होता दिखता है, it's like a main net. जैसे हम लोग काफी टाइम से कोर का मेन नेट की वेट कर रहे थे और फाइनली आज कोर का मेन नेट आ गया। सो baby dogecoin का ये बर्निंग पोर्टल भी उसी मेजर हाइप की तरह है, उसी मेजर अनाउंसमेंट की तरह है कि एक टोकन ऑलरेडी मार्केट में वर्थ बना चुका है, they have the holders, they have the potential, but what they want now, holders, investors, even community wants कि सप्लाई को रिड्यूस किया जाए, कट किया जाए। और उसी के लिए baby dogecoin का 2023 के जनवरी महीने से ही एक काफी अच्छा स्टेप कि बर्निंग पोर्टल को बहुत ही जल्दी लाने वाला है। और baby doge का बर्न पोर्टल जितनी जल्दी मार्केट में आता है उतना ही इसके वैल्यू पर और प्राइस पर आपको आने वाले टाइम में इंपैक्ट देखता हुआ जरूर मिलेगा। तो यही अनाउंसमेंट baby dogecoin ने अपने ट्विटर हैंडल पर भी टाइम टू टाइम कर रखी है। और अब हमें लग रहा है कि 2023 Shiba Inu, dogecoin और इस टाइम पर वर्ल्ड का third top meme cryptocurrency culture का प्रोजेक्ट baby dogecoin भी एंड तक हमें काफी अच्छी वैल्यू जनरेट करके डेफिनेटली देने वाला है। So this is the overall updates for today, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to invest in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.